Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम शुरू करेंगे political science class 12 का chapter number 4 India's external relations. ये जो बुक है आपकी politics in India since independence, उसका चैप्टर नंबर 4 है। इससे पहले 3 चैप्टर मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ। पहला chapter challenges of nation building वो हो चुका है। सेकंड वाला chapter era of one party dominance वो भी कंप्लीट हो चुका है। और third chapter politics of plan development वो भी हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर पिछले वाले चैप्टरों में आपने देखा होगा, हमने बहुत सारी इंटरनल प्रॉब्लम्स इंडिया की देखी, इंडिया में क्या क्या इंटरनल प्रॉब्लम्स चल रही थी। अब जो है हम फोकस करेंगे एक्सटर्नल रिलेशंस, भारत के पड़ोसी देशों के साथ क्या संबंध है, किस देश के साथ अच्छे संबंध है, किस देश के साथ बेकार संबंध है। तो 1947 आपको पता है ये कहानी कब की है, 1947 के बाद आपको पता है इंडिया में दो प्रकार की प्रॉब्लम आ गई थी। एक तो प्रॉब्लम चल रही थी अंतर इंटरनल और एक चल रही थी आपकी एक्सटर्नल प्रॉब्लम्स। तो इंटरनल प्रॉब्लम्स क्या क्या चल रही थी वो तो सब आपने चैप्टर 1 2 3 में आपने देख लिया। चैप्टर 1 में हमने देखा कि कैसे पार्टीशन की प्रॉब्लम थी, रीऑर्गेनाइजेशन की प्रॉब्लम थी, ये सारी चीजें देखी। मगर अब हम देखेंगे International Context. पहला हमारा जो टॉपिक है वो है International Context. International context का मतलब यहाँ पे ये है कि जब देश हमारा 1947 में आजाद हुआ था, जब इंडिया को आजादी मिली थी, तब इंटरनेशनल क्या सिचुएशन थी, ये चीज हम देखने को मिलेंगे। और भारत का क्या स्टैंड है, इंडिया ने क्या रुख अपनाया था। आप सबको पता है 1947 में हमारा जो प्यारा भारत है उस पर दो टुकड़े कर दिए गए थे। एक तो बना था इंडिया और दूसरा बन गया था पाकिस्तान। और ये भी आपको पता होगा दो पाकिस्तान बने थे, एक बना था ईस्ट पाकिस्तान और एक बना था वेस्ट पाकिस्तान। इधर वाला जो पाकिस्तान है ये था वेस्ट पाकिस्तान, इधर वाला जो पाकिस्तान है इसका नाम था ईस्ट पाकिस्तान। और फिर आपको ये भी पता होगा कि यही ईस्ट पाकिस्तान 1971 में, 1971 में ये बन जाता है बांग्लादेश। ठीक है, तो खैर International Context की बात देखेंगे तो पहली बात तो 1947 के समय आपको सब रिकॉल करना पड़ेगा, जो हमने फर्स्ट वाले चैप्टर में पढ़ा था और सेकंड वाले में पढ़ा था वो सब याद रखना पड़ेगा। तो India was born in very difficult and challenging international context. India का जो राइज हुआ था, इंडिया जो पैदा हुआ था, हालांकि पैदा को कोई पहली बार तो हुआ नहीं है, इंडिया बहुत पुराना देश है, भारत इंडियन सब कॉन्टिनेंट बोलते थे, महाद्वीप बोलते थे, हिंदुस्तान जो है हमारा। पर फिर भी 1947 में जब हम आजाद हुए थे तो वो सिचुएशन बहुत दर्दनाक थी, बहुत ज्यादा दर्दनाक थी। अब इतनी ज्यादा दर्दनाक थी, आप पहले वाले चैप्टर में आपने देखा उस समय पे हमारा पार्टीशन हो गया था, है? पार्टीशन भी आसानी से नहीं हुआ था, पार्टीशन में भी आपने देखने को मिलेगा कम्युनल वायलेंस हो गया था, कम्युनल वायलेंस हुआ था, हिंदू मुस्लिम के बीच में लड़ाई हो गई थी, हिंदू मुस्लिम से नफरत कर रहा था, मुस्लिम ने हिंदुओं से नफरत कर रहा था, है ना। और मूवी आपने देखी होती देखी होगी गदर प्रेम कथा, उसमें क्या वायलेंस दिखाया जाता है, कितने लोग मारे जाते हैं, है ना, आपस में। इसी समय पर आपको देखने को मिलेगा रीऑर्गेनाइजेशन की प्रॉब्लम चल रही थी। रीऑर्गेनाइजेशन, रीऑर्गेनाइजेशन का मतलब स्टेट्स को आ, मतलब रीऑर्गेनाइज करना, जिसके लिए स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन ही बना था। कमेंट करके बताना है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन कब बना था, उसकी रिपोर्ट कब आई, और इसके आधार पर एक एक्ट बना था स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट वो कब बना था वो आपको बताना है, ठीक है। तो आज़ादी के टाइम पे हमारी सिचुएशन कैसी थी, बहुत ज़्यादा खराब थी। क्यों खराब थी, मैंने अभी जस्ट बताया। पार्टीशन एक जिसमें एक अपनी समस्या थी, पार्टीशन के अलावा दूसरा आपका देखने को मिलेगा रीऑर्गेनाइजेशन, ये एक समस्या हुई। और फिर एक और बड़ी समस्या integration, integration of princely states. Princely state चाह रहे थे भैया हम अलग हो जाएं, अलग हो जाएं, वो एक बहुत तगड़ा, तगड़ा मतलब इशू था जिसको हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने बड़े अच्छे तरह से हैंडल किया था और सारे स्टेट्स को एक करने की कोशिश की। इसलिए सरदार वल्लभ भाई पटेल को हमारे को क्या कहा जाता है, आयरन मैन कहा जाता है। क्या बोला जाता है उनको, आयरन मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। तो इंडिया की जो सिचुएशन थी भैया बहुत ज्यादा डिफिकल्ट थी और इंडिया इंटरनेशनल लेवल पर भी आपको देखने को मिलेगा बहुत ज्यादा समस्या चल रही थी। तो इंटरनेशनल लेवल पर क्या समस्या, समस्याएं चल रही थी, इश्यूज एट ग्लोबल लेवल। जब हमारा देश आजाद हुआ था, ध्यान देना बार बार इंडिया को कंपेयर करना, जब देश हमारा आजाद हुआ था तो इंटरनेशनल लेवल पर क्या चल रहा था। नंबर एक, issues of reconstruction after world war. आपको पता है 1939 से लेकर 1945 के बीच में चल रहा था आपका W W second, world war second हुआ था। अब वर्ल्ड वॉर सेकंड हुआ था तो वर्ल्ड वॉर के दौरान लाखों करोड़ों लोग मारे गए थे, कई देश बर्बाद हो गए थे। तो अब इश्यू था कि यार ये जो देश बर्बाद हो चुके हैं, अब यहाँ पे कैसे रिकंस्ट्रक्शन किया जाए, कैसे उनको दोबारा से खड़ा किया जाए, कैसे इनकी इकोनॉमी को दोबारा से मजबूत किया जाए, कैसे यहाँ पर जो प्रॉब्लम्स हैं उनको खत्म किया जाए। तो एक तो इशू चल रहा था रिकंस्ट्रक्शन का, दूसरा इशू था एस्टेब्लिशमेंट ऑफ इंटरनेशनल बॉडी, तो रिकंस्ट्रक्शन वाली समस्या हो गई। दूसरा इंटरनेशनल, अब भाई सेकंड वर्ल्ड वॉर जब हुआ तो बहुत सारा नुकसान हुआ, दुनिया भर में नुकसान हुआ था, है ना, 1945 में खत्म हो गया था। अब कह रहे थे कि यार कोई एक ऐसा इंस्टीट्यूशन होना चाहिए, कोई एक ऐसी बॉडी होनी चाहिए जो इन वॉर को प्रिवेंट कर सके। तो आपको पता है यूएनओ के प्रोसेस चल रहा था, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन को बनाने का प्रोसेस भी चल रहा था। और आपको पता है ट्वेंटी, मतलब हमारा जो यूएनओ क्या है 1945 में बन भी जाता है, हम्म, बनता है नहीं बनता? तो इंटरनेशनल बॉडी बनने का एक प्रोसेस चल रहा था, है ना, और हमारा बन भी जाता है 24 अक्टूबर 1945 को यूएनओ बन जाता है एक इंटरनेशनल बॉडी के रूप में। Twin challenges for newly independent nations welfare and economy. अब आपको एक चीज और देखने को मिलेगी कि 1945 से, ध्यान देना एक चीज मैं आपको बता दूं, देखो आपने ये चैप्टर की शुरुआत की है, आ, कई जगह पे एक आज की डेट में क्या सिस्टम चलता है यार, मतलब 20 मिनट में चैप्टर खत्म करा देते हैं, 25 मिनट में चैप्टर खत्म करा देते हैं, 1 घंटे में चैप्टर खत्म करा देते हैं। देखो मेरा ऑब्जेक्टिव यहाँ पे चैप्टर खत्म कराना नहीं है, पहली बात आपको चीज़ें समझनी पड़ेंगी ढंग से, और जब चीज़ें ढंग से समझोगे तो लंबे समय तक आप याद भी रख पाओगे, लंबे समय, समय तक उनको कनेक्ट भी कर पाओगे, पढ़ने का मजा भी आएगा। तो मैं भाई यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना, अगर आपको 20 मिनट में चैप्टर खत्म करना है तो भाई बिल्कुल यहाँ पे मत देखें, कहीं दूसरी जगह देखें। मैं यहाँ पे कोई टॉपिक जो यहाँ पे कराऊंगा तो हो सकता है समय लग जाए, आपको वो लिंक कराने की कोशिश करूंगा और आपको अंदर एक कैपेसिटी डेवलप करूंगा कि कैसे चीज़ों को लिंक किया जाता है, कैसे चीज़ें काम आती हैं, है ना।
आप एक टॉपिक अगर political science का पढ़ोगे, हो सकता है वो तुरंत आपको हिस्ट्री में भी काम आ जाए, हो सकता है वो Geography में भी काम आ जाए। अब सब्जेक्ट जो है ना आप लिंक कर पाओगे आने वाले टाइम में, ठीक है। तो आप देखना दो तीन चैप्टर जब कंप्लीट हो जाएंगे बड़ा मजा आएगा आपको, I am sure, है ना। तो यहाँ पे ध्यान रखना, जल्दबाजी वाले स्टूडेंट बिल्कुल ना देखें भैया वन शॉट में यहाँ पे हो जाएगा पंद्रह मिनट में बीस मिनट में, ऐसा पॉसिबल नहीं। मैं तो एक टॉपिक कराऊंगा, एक एक टॉपिक फिलहाल तो, है ना, और बड़े आसानी से कराऊंगा, बड़े डीपली कराऊंगा आसानी, ताकि लिंक कर पाओ चीजों को। मेरा पर्पज ये है कि चीजों को आप कनेक्ट कर पाओ, है ना। तो सेकंड वर्ल्ड वार के बाद रिकंस्ट्रक्शन का इशू चल रहा था। इंटरनेशनल बॉडी एक जैसे मैंने बताया था यूएनओ बनाई उसी समय पर, इसका मतलब चल रहा था। और न्यूली इंडिपेंडेंट नेशंस का मतलब क्या है आप समझो, 1945 से पहले एक दौर चलता था, हम जिसको बोलेंगे कॉलोनाइजेशन का दौर। किसका दौर चला था? कॉलोनियल एरा चल रहा था। कई देशों में आपने देखे होगा, कई देशों में क्या है, जो यूरोपियन पावर्स हैं, यूरोपियन पावर्स इन्होंने कई देशों को अपनी कॉलोनी बना रखा था। फॉर एग्जाम्पल ब्रिटेन, इंग्लैंड ले लो, ब्रिटेन कह लो, इंग्लैंड ले लो। ब्रिटेन ने किसको कॉलोनी बना रखा था? इंडिया को कॉलोनी बना रखा था। इंडिया के साथ साथ कितने सारे देशों को इन्होंने कॉलोनी बना रखा था, है ना। ब्रिटेन श्रीलंका को बना रखा था इन्होंने, साउथ अफ्रीका को इन्होंने बना रखा था, मतलब कितने सारे देशों पर अधिकार कर रखा था। मगर 1945 के बाद एक दौर स्टार्ट हुआ जिसको हम बोलेंगे डी कॉलोनाइजेशन। क्या बोलेंगे? डी कॉलोनाइजेशन। डी कॉलोनाइजेशन का एक दौर स्टार्ट होता है। देखो कितना अच्छा वर्ड है। कॉलोनाइजेशन का मतलब होता है कॉलोनी बनाना, मतलब देशों को अपने कंट्रोल में लेना, गुलाम बना लेना। डी कॉलोनाइजेशन 1945 के बाद क्या हुआ, जब ये कई सारे देश कमजोर हो गए ना कॉलोनियल पावर्स, तो देश आजाद होने लग जाते हैं। तो नए नए देश आजाद हुए थे, न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज। अब ये बेचारे जो नए नए देश आजाद हुए थे, अब इसमें आप तो अपने इंडिया को ही मान लो यार, हम कौन से बड़े महान थे उस समय। ये जो नए देश आजाद हुए थे, यहाँ पर दो चैलेंजेस थे। ट्विन का मतलब दो चैलेंजेस थे, एक तो वेलफेयर और दूसरा डेमोक्रेसी। एक तो यार इन देशों में डेमोक्रेसी स्टेब्लिश करना, और दूसरा डेमोक्रेसी स्टेब्लिश हो भी जाए तो ये देश बहुत ज्यादा पुअर थे, बहुत ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट था यहाँ पे, बहुत ज्यादा गरीबी थी और यहाँ पे बिल्कुल डेवलपमेंट नहीं था। तो ऐसे देशों में लोगों का वेलफेयर कैसे करें, ये बहुत बड़ा चैलेंज था, क्योंकि इनके पास खुद का कोई सिस्टम नहीं था। और फिर ये भी देखने को मिलेगा कि 1945 के बाद दुनिया में दो ही पावर बचती हैं, एक तरफ है यूएसए और दूसरी तरफ है यूएसएसआर, है ना। और इन दोनों में एक लड़ाई स्टार्ट हो जाती है जिसको हम बोलेंगे कोल्ड वॉर, है ना। आपकी जो दूसरी बुक है Contemporary World Politics, उसका chapter number one cold war ही है। I am sure आपने पढ़ लिया होगा, नहीं पढ़ा है तो उसको देख ले, मैंने कंप्लीट करा रखा है। तो 1945 के बाद एक नया युद्ध स्टार्ट हो जाता है जिसका नाम है कोल्ड वॉर स्टार्ट हो जाता है। यूएसए कह रहा भैया मैं सुप्रीम हूँ और यूएसएसआर कह रहा है मैं सुप्रीम हूँ, और दोनों में लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। और 1945 में यूएसए ने तो मतलब बता भी दिया था, यूएसए ने 1945 में क्या कर दिया, जापान पर बॉम्ब गिरा दिए। या क्या शो करने के लिए कि भैया हम हैं सुपर पावर, अंडरस्टूड। तो 1945 में एक और दौर क्या चला था, अब ये ध्यान रखना, ये बात चल रही है 1945 फाइव के बाद जब देश हमारा आजाद हुआ तो उस समय की बात बता रहा हूं मैं। उस समय दुनिया में कोल्ड वॉर भी स्टार्ट हो चुका था यूएसए और यूएसएसआर के बीच में। आपको पता है यूएसए एक कैपिटलिस्ट कंट्री था, यूएसएसआर एक सोशलिस्ट कंट्री था, इन दोनों में आइडियोलॉजिकल वॉर भी स्टार्ट हो जाता है। तो ये तो है इंटरनेशनल लेवल पर ग्लोबल लेवल पर क्या-क्या समस्याएं चल रही थी, ध्यान देना। एक तो रिकंस्ट्रक्शन को लेकर कि जो मतलब देश बर्बाद हुए थे उनका कैसे रिकंस्ट्रक्शन किया जाए। दूसरा इंटरनेशनल बॉडी, जैसे मैंने बताया था यूएनओ, ऐसी बॉडी को बनाने को लेकर विचार चल रहा था। और जो नए नए देश थे, डी कॉलोनाइज जो कंट्री थे और जो यूरोपियन पावर से आजाद हुए थे, उन देशों में वेलफेयर और डेमोक्रेसी स्टेब्लिश करना, वेलफेयर इंश्योर करना, ये चैलेंज था। और दुनिया में स्टार्ट हो चुका था कोल्ड वॉर, और इस कोल्ड वॉर की वजह से क्या हुआ था, ये इनकी समस्या फंस गई बेचारे नए देशों की है। अब ये यूएसए की तरफ जाए या यूएसएसआर की तरफ जाए, ये मुद्दा फंस गया। अगर यूएसए की तरफ जाए तो यूएसएसआर बुरा मान जाए, यूएसएसआर की तरफ जाए तो यूएसए बुरा मान जाए। इनके सामने बहुत बड़ी समस्या थी newly independent countries like India. मगर इंडिया ने तो आपको पता है एक अलग ही स्टैंड लिया जिसका नाम है नैम, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, कि भैया हम ना तुम्हारे साथ जा रहे ना तुम्हारे साथ जाए, हम तो रहेंगे अलग, है ना, ये वाली चीज। तो कोल्ड वॉर ये इंटरनेशनल लेवल पर यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये स्थिति थी जब देश हमारा आजाद हुआ था। अब इंडिया में क्या चल रहा था, इश्यूज है डोमेस्टिक लेवल। डोमेस्टिक लेवल पर हमारे साथ क्या समस्या थी, British government left the legacy of many international dispute. अब अंग्रेज गए, जाते जाते यार बहुत सारे बीज बो के चले गए, बहुत सारे मतलब हमें आ, लड़ाई छोड़ के चले गए, बहुत सारे हमें डिस्प्यूट छोड़ के चले गए। स्पेशली उनमें आपको देखने को मिलेंगे बॉर्डर डिस्प्यूट। अंग्रेज गए तो सही यहाँ से, बॉर्डर डिस्प्यूट बो के चले गए। Border dispute with neighbour specially China और पाकिस्तान। पाकिस्तान और चाइना के साथ हमारा बॉर्डर क्लियर नहीं था। एक तो ये डिस्प्यूट हमारे साथ छोड़ के चले गए, जो आज तक आप देख रहे होंगे 1947 से अब 2023 चल रही है, अभी भी हमारे चाइना के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट है, अभी भी हमारे साथ पाकिस्तान के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट है, कश्मीर इशू है। तो ये जाते जाते अंग्रेज ना बीज बोके चले गए, इनकी आदत है भैया, ये कभी भी शांति से नहीं जाते। पार्टीशन हो गया भैया 19, अरे भाई साहब पार्टीशन का दर्द आप सबने देखा है, chapter 1 challenges of nation building, उसको पढ़ना अगर आपने नहीं पढ़ा है तो, स्पेशली पार्टीशन वाला वीडियो अलग से ही मिल जाएगा, उसको देखना। पार्टीशन में कितने लाखों करोड़ लाखों लोग मारे गए थे, लाखों लोग बेघर हो जाते हैं, इंडिया से पाकिस्तान चले जाते हैं, पाकिस्तान से हिंदुस्तान चले जाते हैं, अपने पैतृक घर है उसको छोड़ के जाना पड़ता है, है ना। महिलाओं के साथ क्या अत्याचार हुए थे। तो ये पार्टीशन एक अपने आप में इंडिया में इशू चल रहा था। रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स मैंने बताया था, ये ये समस्या चल रही थी। तो ये दोनों के टॉपिक डिटेल में दे रखे हैं, पहले चैप्टर में जरूर पढ़ना आप। पॉवर्टी इरेडिकेशन, अब देश यार बिल्कुल अंग्रेज छोड़ के गए थे, बहुत ज्यादा गरीब था। अब गरीबी को हटाना, एरेडिकेट करने का मतलब होता है हटाना, ये एक अपने आप में एक समस्या थी। रिलेशन विद नेबर्स, अब जब देश हमारा आजाद हुआ था तो उस समय हमारी ये भी था कि किसके साथ क्या कैसे रिलेशन बनाए। इंडिया का मतलब आपको देखने को मिलेगा पार्टीशन के दौरान शुरू से ही हमारे पाकिस्तान के साथ रिलेशन खराब हो गए थे, और बाद में आपको देखने को मिलेगा चाइना के साथ भी रिलेशन खराब होने लगते हैं। चाइना के साथ 1962 में वॉर भी हो जाता है। तो पड़ोसियों के साथ रिलेशन ये एक अपने आप में बड़ी समस्या थी, ठीक है। तो ये मतलब आपको देखने को मिलेगा इंडिया का इंटरनेशनल लेवल पर क्या समस्याएं चल रही थी, नेशनल लेवल पर क्या समस्याएं चल रही थी। तो इन समस्याओं के बावजूद India decided to conduct its foreign policy with aim to respect sovereignty of all nations and maintain peace and security. तो इंडिया ने डिसाइड किया कि भैया हम पहली बात तो सभी देशों की सॉवरेंटी का रेस्पेक्ट करेंगे, है ना। सभी देशों की सॉवरेंटी का रेस्पेक्ट का मतलब है बांग्लादेश अप, सॉरी पाकिस्तान अपने देश में क्या कर रहा है, चाइना अपने देश में क्या कर रहा है, म्यांमार अपने देश में क्या कर रहा है, वो उनकी मर्जी है, हम उनके इंटरनल मैटर्स में इंटरफेयर नहीं करेंगे। तो दूसरे देशों की सॉवरेंटी मतलब उनकी इंडिपेंडेंस, उसको हम बिल्कुल हर्ट नहीं करेंगे, उनको हम मेंटेन करके रखेंगे, उसको हम रेस्पेक्ट करेंगे और साथ के साथ में हम कोशिश करेंगे पीस एंड सिक्योरिटी इंश्योर हो सके। ये डिसाइड करके इंडिया ने अपनी फॉरेन पॉलिसी शुरू शुरू की। After second world war the whole world is divided into two groups, US and USSR. India decided to stay away from both groups and adopted policy of NAM. मैंने बताया था जब सेकंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था उसके बाद जब खत्म हो जाता है सेकंड वर्ल्ड वॉर तो दुनिया दो भागों में बढ़ जाती है, यूएसए और यूएसएसआर। इन दोनों के बीच में जंग स्टार्ट हो जाती है, कोल्ड वॉर स्टार्ट हो जाता है। तो ऐसी सिचुएशन में इंडिया ने बोल दिया कि भैया ना तो मैं यूएसए के साथ जा रहा और ना ही यूएसएसआर के साथ जा रहा, और इंडिया ने एक अलग ही पॉलिसी अपनाई, policy of NAM, non alignment movement. आपको पता है 1961 में नेम की स्थापना हुई थी, है ना। इंडिया उसका एक फाउंडिंग मेंबर था। अभी हम नेम के बारे में भी डिटेल से जानेंगे। हालांकि अगर आपने कोल्ड वॉर वाला चैप्टर पढ़ लिया है तो वहां नेम वाला टॉपिक हो चुका है, ठीक है। तो इंडिया ने कौन सी पॉलिसी अपनाई, नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी अपनाई। यूएसए ना, इंडिया ना यूएसए के साथ गया ना यूएसएसआर के साथ गया, जो कोल्ड वॉर इनका चल रहा था। अब एक टॉपिक क्वेश्चन बनता है कि कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो किसी भी देश की फॉरेन पॉलिसी को डिटरमाइन करते हैं या इन्फ्लुएंस करते हैं। कौन कौन सी ऐसे चीज हैं जो किसी भी देश की फॉरेन पॉलिसी निर्धारित करते हैं, ऐसे फैक्टर्स के बारे में आपको डिस्कस करना है। तो पहला, domestic and international environment determine the foreign policy of nation. सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपके देश के अंदर क्या चल रहा है और इंटरनेशनल एनवायरनमेंट क्या है, ये डिसाइड करता है किसी भी देश की फॉरेन पॉलिसी। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब डोमेस्टिक लेवल पर हमने देखी लिया इंडिया में क्या सिचुएशन थी। अब यार पुअर कोई देश है, गरीब कोई देश आजाद हुआ है, तो वो क्या फोकस करेगा? वो वेपनाइजेशन पे फोकस थोड़ी करेगा। वो फोकस करेगा कि यार उनके लोगों का वेलफेयर कैसे हो, वहां पे शांति कैसे स्टेब्लिश हो, पीस कैसे स्टेब्लिश हो। इंटरनेशनली आपको पता है इंटरनेशनल फैक्टर कैसे होते हैं। जैसे कोल्ड वॉर चल रहा था तो कोल्ड वॉर के दौरान जो नए नए देश आजाद हुए थे उनमें से आपको देखने को मिलेगा ज्यादातर देशों ने तो भैया किसी ने यूएसए का साथ थाम लिया और किसी ने यूएसएसआर का साथ थाम लिया है। नए नए देश होते हैं, उनकी पावर होती नहीं है, डर की वजह से थाम लेते हैं। तो हमारे बाहर क्या चल रहा है और भीतर क्या चल रहा है, ये जो एनवायरनमेंट है ना, ये हर देश की पॉलिसी को इन्फ्लुएंस करता है। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। The developing countries had shortage of required resources. अब डेवलप्ड डेवलपिंग कंट्री जो थे उनके पास रिसोर्सेज की बहुत ज्यादा कमी थी। रिसोर्सेज मतलब भैया फाइनेंशियल रिसोर्सेज, मनी की बहुत ज्यादा कमी है, टेक्नोलॉजी की कमी है। तो यार अब रिसोर्सेज इनके पास है नहीं तो ये ऊंचे ख्वाब तो देखेंगे नहीं। जब यार आपके पास पैसा नहीं होता है ना तो आप सोचते हो कि बस शांति से कैसे भी जिंदगी कट जाए। पैसा होगा तब आप बा, बाकी चीजों के बारे में बात करते हो, पैसा होगा तो आप गाड़ी की बात करोगे, आप बंदूक रखने की बात करोगे, बहुत सारी चीजों की आप सिक्योरिटी गार्ड भी रख सकते हो। तो पैसा नहीं है। डेवलपिंग कंट्री जो थे, जो नए नए आजाद हुए थे, न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्री थे, उनके पास पैसे की कमी थी, फाइनेंशियल रिसोर्सेज की कमी थी, टेक्नोलॉजी की कमी थी, है ना, इन सब चीजों की कमी थी। इसलिए उन्होंने मॉडेस्ट गोल पर फोकस किया बजाय एडवांस स्टेट। जैसे एडवांस एडवांस स्टेट कौन से 1945 में एडवांस में जैसे यूएसए ले लो और यूएसएसआर ले लो, ये तो भैया स्पेस पे फोकस कर रहे हैं, न्यूक्लियर प्रोग्राम पे फोकस कर रहे हैं और ये मतलब वेपनाइजेशन पे फोकस कर रहे हैं। इंडिया जैसे जो देश थे डेवलपिंग कंट्रीज, इनके पास रिसोर्स ना होने की वजह से इन्होंने नॉर्मल गोल्स पर फोकस किया बजाय एडवांस स्टेट की तरह। इन्होंने फोकस किया ज़्यादा पीस पर और डेवलपमेंट पर इन their neighbourhood. ये चाहते थे कि भैया हमारा, हमारे आसपास और हमारे यहाँ शांति और डेवलपमेंट बना रहे, इस पर इन्होंने ज़्यादा फोकस किया। किसने? डेवलपिंग कंट्रीज ने आफ्टर सेकंड वर्ल्ड वॉर। और ये इंपॉर्टेंट चीज है जो डिसाइड करती है किसी भी देश की foreign policy. They were dependent on developed countries. आपको देखने को मिलेगा कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद ज्यादातर देश कुछ तो यूएसए के कैंप में चले जाते हैं और कुछ यूएसएसआर के कैंप में चले जाते हैं। तो यहाँ पे यही हुआ कि जो सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो डेवलपिंग कंट्रीज थे वो किसी ना किसी डेवलप्ड कंट्री पर क्या थे, डिपेंड थे। क्यों डिपेंड थे? अब यार गरीब देश हैं वो डेवलप्ड पे क्यों डिपेंड है? ताकि उनको इकोनॉमिक और सिक्योरिटी रीजंस की वजह से, इकोनॉमिक मतलब उनको पैसा मिल जाए, सिक्योरिटी मतलब उनको सुरक्षा मिल जाए कि भैया ये देश हम पे अटैक ना कर दे, ये आपकी जिम्मेदारी है। तो कई देशों ने तो सिर्फ इसीलिए यूएसए और यूएसएसआर को ज्वाइन कर लिया ताकि उसका पड़ोसी देश या उसका दुश्मन देश उस पर अटैक ना कर दे। तो एक तो सिक्योरिटी रीजंस की वजह से इन्होंने यूएसए यूएसएसआर को ज्वाइन कर लिया और एक इकोनॉमिक रीजंस की वजह से ताकि इनको पैसा मिल जाए। तो ये जो डेवलपिंग कंट्री थे ये टोटली डिपेंड हो जाते हैं डेवलप्ड कंट्रीज पर। किस रीजन की वजह से? इकोनॉमिक और सिक्योरिटी रीजंस की वजह से। अब ये क्या करते थे, जो यूएसए और यूएसएसआर जो डेवलप्ड कंट्री थे, ये उसके बदले में उनकी फॉरेन पॉलिसी को, डेवलपिंग कंट्रीज की फॉरेन पॉलिसी को इन्फ्लुएंस करते हैं। देखो यही होता है, जब आप किसी पे पूरी तरह डिपेंड हो जाते हो और उसी से मतलब कहते हो भैया आप तुम ही हमें संभालो, तो वो क्या करते हैं, वो आपके इंटरनल मैटर्स में भी क्या करते हैं, इंटरफेयर करते हैं। भारत के साथ ऐसा नहीं हुआ, कोशिश की गई यहाँ पे, भारत ने टोटली डिपेंड नहीं हुआ किसी पर, है ना। मगर जैसे आज की डेट में आप देखो पाकिस्तान बहुत ज्यादा डिपेंड है किस पे, चाइना पे। तो चाइना भी क्या कर रहा है, पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिसी को मतलब क्या करता है, इन्फ्लुएंस करता है। तो यहाँ पर भी यही हो रहा था, जो देश, जो डेवलपिंग कंट्रीज इन पर डिपेंड हो गए थे डेवलप्ड कंट्री पर, ये जो डेवलप्ड कंट्री थे, पावरफुल कंट्री थे, ये देश की फॉरेन पॉलिसी को इन्फ्लुएंस कर रहे थे। अब इंटरनेशनल रिलेशन से लेके भारत के संविधान में एक आर्टिकल है जिसका नाम है Article 51, और ये डीपीएसपी का भी पार्ट है। आप सबको पता है directive principle of state policy. Article 36 से लेकर Article 51 के बीच में बात कही गई है डीपीएसपी की, directive principles of state policy. क्या होते हैं directive principles of state policy? यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस होती हैं, कुछ डायरेक्शंस होती हैं, किसके लिए? स्टेट के लिए, कि भैया आप जब लॉ बना रहे हो तो इन गाइडलाइंस का ध्यान रखो, है ना। तो ये Article 51 किससे संबंधित है? डीपीएसपी का ये आर्टिकल है। डीपीएसपी क्या है? Directive principles of state policy, जिनके बारे में पार्ट 4 में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है। डीपीएसपी में जो चीज कही गई है उसको इन्फोर्स नहीं किया जा सकता, और अगर वो इन्फोर्स नहीं हो रहा है, अगर वो लागू नहीं हो रहा है तो आप कोर्ट में भी नहीं जा सकते। सिर्फ ये गाइडलाइंस हैं, डायरेक्शन है किसके लिए। तो Article 51 ऑफ डीपीएसपी, समझ गए ना डीपीएसपी क्या है? आपने फंडामेंटल राइट पढ़े होंगे क्लास इलेवेंथ में, फंडामेंटल राइट आपके दे रखे हैं ना, आर्टिकल 12 से लेकर Article 35 के बीच में, मतलब पूरे के पूरे। फिर आपके डीपीएसपी दे रखे हैं Article 36 से लेकर 51 के बीच में। तो यहाँ पर यही दे रखा है कि Article 51 जो है ये डीपीएसपी का, ये संबंधित है promotion of international peace and security. मतलब Article 51 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का क्या कहता है कि हम कोशिश करेंगे कि इंटरनेशनल लेवल पर पीस बनी रहे, सिक्योरिटी बनी रहे, और इससे संबंधित आर्टिकल है हमारा 51 जो डीपीएसपी का पार्ट है। और स्टेट हमेशा कोशिश करेगा, स्टेट का मतलब यहाँ पे है देश हमेशा कोशिश करेगा। क्या कोशिश करेगा? नंबर एक, promotion of international peace and security, कि दुनिया भर में हम प्रमोट करेंगे पीस को और सिक्योरिटी को। Maintain just and honourable relations with nations, हम कोशिश करेंगे कि हमारे देशों के साथ एकदम अच्छे व्यवहार हों और एकदम सम्मानीय व्यवहार हो, ये कोशिश करेंगे अच्छे व्यवहार बनाने की। Respect and obey the international laws and treaties with other countries, और हम कोशिश करेंगे जो इंटरनेशनल लेवल पर जो लॉ बने हुए हैं, जो ट्रीटीज बनी हुई हैं, उनका हम पालन करेंगे बिल्कुल। और encourage settlement of international dispute through arbitration, और अगर कोई डिस्प्यूट हो जाता है, इंटरनेशनल विवाद बन जाता है, तो उसको हम आर्बिट्रेशन के माध्यम से, मतलब बीच बचाव करके शांति से हम उसको सुलझाने की कोशिश करेंगे। ये सारी बातें लिखी हुई हैं Article 51 में। Article 51 दोबारा मैं बता रहा हूँ, डीपीएसपी का पार्ट है, ये इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी को प्रमोट करता है। इसमें कहा गया है कि स्टेट हमेशा कोशिश करेगा, स्टेट का मतलब कंट्री यहाँ पे कोशिश करेगा, देश यहाँ पे कोशिश करेगा दुनिया भर में शांति बनी रहे, पीस बनी रहे, और हम बाकी देशों के साथ या स्टेट बाकी देशों के साथ अच्छे रिलेशन मेंटेन करने की कोशिश करेगा। इंटरनेशनल पीस और या इंटरनेशनल पीस को स्टैब्लिश करने के लिए हम इंटरनेशनल लॉज और ट्रीटीज का सम्मान करेंगे, और जो इंटरनेशनल डिस्प्यूट है उनको हम आर्बिट्रेशन मतलब मध्यस्थता करके, बीच बचाव करके, बातचीत के जरिए सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, फॉरेन पॉलिसी ऑफ इंडिया। अब इन सिचुएशन में भारत ने क्या बनाई, अपनी फॉरेन पॉलिसी बनाई। तो it regulate India's relations with other countries of the world in promoting national interest. अब फॉरेन पॉलिसी का मतलब क्या है कि भारत के यूएसए के साथ कैसे रिलेशन होंगे, यूएसए के साथ कैसे रिलेशन होंगे, चाइना के साथ कैसे रिलेशन होंगे, ब्रिटेन के साथ कैसे रिलेशन होंगे, इजराइल के साथ कैसे रिलेशन होंगे। तो किसी भी देश की फॉरेन पॉलिसी का मतलब क्या है कि उस देश के अलग-अलग देशों के साथ कैसे रिलेशन होंगे वो, वो देश डिसाइड करेगा, और इसी को हम बोलते हैं फॉरेन पॉलिसी। जैसे आज की डेट में हमारे, आज की डेट की बात कर रहा हूँ, 2020 की बात कर रहा हूँ, हमारे यूएसए के साथ भी अच्छे रिलेशन है, हमारे यू रशिया के साथ भी अच्छे रिलेशन है, हमारे पाकिस्तान से रिलेशन सही नहीं है। अब ये जो है ना, किस देश के साथ अच्छे रिलेशन होंगे, किसके साथ सही रिलेशन नहीं होंगे, यही जो है इसी को हम बोलते हैं फॉरेन पॉलिसी। और इसमें क्या चीज मेनली आ जाती है, नेशनल इंटरेस्ट। जहां हमारे देश का फायदा होगा हम वहां जाएंगे, जहां हमारे देश को नुकसान होगा हम वहां से दूर जाएंगे। तो यही है फॉरेन पॉलिसी। अब फॉरेन पॉलिसी के कुछ सिद्धांत है, भारत की फॉरेन पॉलिसी के भी कुछ सिद्धांत है, जैसे प्रमोशन ऑफ वर्ल्ड पीस, हम चाहते हैं दुनिया भर में शांति बनी रहे, हम हर बार मतलब यही कोशिश करते हैं वर्ल्ड में शांति बनी रहे। एंटी कॉलोनियलिज्म, हम हमेशा जो कॉलोनियलिज्म का मतलब क्या होता है, आपने देखा यूरोपियन पावर्स ने कई देशों को अपना गुलाम बना लिया और वहां पर सालों, 200 सालों तक रूल किया, भारत में भी रूल हुआ, तो कॉलोनियलिज्म तो हो गया।
हम इसका विरोध करते हैं कि अब कोई देश दूसरे देश को गुलाम ना बनाए। एंटी रेशियलिज्म, आपने देखा साउथ अफ्रीका वाला एग्जाम्पल, जहां पे नेल्सन मंडेला जी ने मतलब एक आंदोलन किया था, अपार्थाइड के खिलाफ एक पॉलिसी चल, वो मूवमेंट चलाया था। इंग्लैंड में, इंग्लैंड के जो लोग थे साउथ अफ्रीका में black and white, black and white को लेकर मतलब डिस्क्रिमिनेशन करते थे रेस के आधार पर, तो हम उसका विरोध करते हैं कि यार ये नहीं होना चाहिए। नॉन अलाइनमेंट, नॉन अलाइनमेंट आप सबको पता है, भारत जब आजाद हो गया उसके बाद उसी टाइम पर 1945 मैंने बताया था कोल्ड वॉर स्टार्ट हो गया था, तो दुनिया दो भागों में स्टार्ट हो गई, बट गई थी, एक तरफ यूएसए और दूसरी तरफ यूएसएसआर। तो इंडिया ने क्या अपनाया कि भैया ना तो हम यूएसए के साथ जा रहे हैं ना यूएसएसआर यूएसएसआर के साथ जा रहे हैं, हम तो अलग रहेंगे। तो ये भी हमारी पॉलिसी रही है, फॉरेन पॉलिसी रही है। पंचशील आपको पता है 1954 में इंडिया और चाइना के बीच में तिब्बत को लेकर कुछ पैक्ट साइन हुआ था, जिसको हम पंचशील पैक्ट बोलते हैं। तो हम पंचशील में पांच सिद्धांत दिए गए हैं, है ना, कि हम एक दूसरे के लीडर्स का रिस्पेक्ट करेंगे, एक दूसरे की टेरिटरी का रिस्पेक्ट करेंगे, एक दूसरे के इंटरनल मामलों में दखलंदाजी नहीं देंगे, इंटरफेयर नहीं करेंगे, इक्वलिटी को प्रमोट करेंगे, पीस को प्रमोट करेंगे। तो कुछ इस प्रकार पांच सिद्धांत दे रखे हैं। तो ये हमारी फॉरेन पॉलिसी का एक सिद्धांत है, है ना। एफ्रो एशियन वाइस, हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है थोड़ी सी अफ्रीकन कंट्रीज और एशियन कंट्रीज की तरफ बाइस है। हमारा शुरू शुरू में जो ज्यादा ध्यान था अफ्रीकन और एशियन कंट्रीज की तरफ था, क्योंकि ये जो देश थे ज्यादातर डेवलपिंग कंट्री थे और न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज थे, हमारा इनका दुख एक जैसा था। तो शुरू में हमारी पॉलिसी इनकी तरफ थोड़ा सा झुकाव था। सपोर्ट टू यूएनओ, आप सबको बताया था मैंने अभी 24 अक्टूबर 1945 को यूएनओ बन जाता है और यूएनओ को हम क्या करते हैं, शुरू से ही सपोर्ट करते आ रहे हैं। यूएनओ में हमारी United Nations peace keeping forces में भारत की बहुत सारे सेना वहां पे है, है ना। और डिसआर्मामेंट हम सपोर्ट करते हैं कि मतलब ज्यादा वेपन्स को इकट्ठा ना किया जाए, ज्यादा बड़े बड़े वेपन्स ना बनाए जाए, इस पॉलिसी को हम सपोर्ट करते हैं। तो ये है कुछ प्रिंसिपल्स जो इंडियन फॉरेन पॉलिसी को डिसाइड करते हैं, ठीक है। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you so much. Keep learning, keep enjoying and God bless you all.